सोलह महीने हो गए और Manipur जल रहा है। सोलह महीने से इस देश का एक राज्य हिंसा की गिरफ्त में है। वहाँ पर हर तरह की अगजनी, लूट, हत्याएँ हो रही हैं। सोलह महीने से जलते हुए Manipur में अब एक नई तरह की हिंसा भड़क उठी है। पिछले दस दिन में Manipur में करीब ग्यारह से बारह नई हिंसा में भड़की, करीब करीब ग्यारह से बारह मौतें हुई हैं। Manipur में एमेच्योर गन्स की जगह अब आरपीजी लहराई जा रही है। Manipur में गाँव के ऊपर ड्रोन से हमला हो रहा है, गाँव के गाँव ध्वस्त हो रहे हैं, उन इलाकों में हमला हो रहा है जहाँ पर हिंसा नहीं थी। Manipur में एक पूर्व मुख्यमंत्री के घर पे रॉकेट से हमला हो रहा है। Manipur के राज्यपाल के घर पर पत्थरबाजी होती है। Manipur में सुरक्षा बलों पर हमला होता है, उनके शस्त्र छीनने की कोशिश हो रही है। तो ये क्या हो रहा है Manipur में? Manipur में इंटरनेट बैन कर दिया जाता है। Manipur के तमाम जिलों में कर्फ्यू लगा हुआ है। Manipur में छात्र और युवा सड़कों पर हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं। Manipur की पूर्व गवर्नर, जो फुल टाइम गवर्नर थी, जो Manipur के हालातों को अच्छे से समझ रही थी, जो उनकी व्यथा को समझ रही थी, वो कह रही हैं हालात बहुत गंभीर हैं, उनको हटा दिया गया है, एक हाफ टाइम गवर्नर अपॉइंट कर दिया गया है। Manipur के सारे एग्जाम स्थगित हैं। तो इस देश का एक राज्य जहाँ पर जा जाकर बड़ी बातें करने में नरेंद्र मोदी बयानबाजी करते थे, वो सोलह महीने से जल रहा है। और इस देश के प्रधानमंत्री के पास एक मिनट का वक्त नहीं है कि वो Manipur चले जाएँ। वो चुनाव में Manipur नहीं जाते, उसके बगल के राज्यों में होकर लौट आते हैं। वो अमेरिका, फ्रांस, ब्रिटेन, ग्रीस, रूस, यूक्रेन सब जगह घूम आते हैं, बस Manipur नहीं जाते हैं। क्या ये किसी भी मर्यादित सरकार के लिए लोकतंत्र में स्वीकार्य है कि इस देश का प्रधानमंत्री ने एक राज्य को अपने हाल पर जलने के लिए छोड़ दिया है? कोई।